So hey guys welcome back on another episode of Planet Zoo and भाई देखो यार लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने यहाँ पे भाई देखा ही था कि हम लोगों ने भाई यहाँ पे एक कैमल्स का भाई काफ़ी बड़े मतलब मतलब काफ़ी बड़ा था भाई कैमल्स का जो मैंने ये बनाया था ना पूरा का पूरा एरिया ये बहुत ह्यूज बनाया था मैंने, कोई मतलब छोटा मोटा ऐसा नहीं बनाया था। काफ़ी बड़ा मैंने इनके लिए हैबिटेट बनाया था जो कि भाई वन साइडेड ग्लासेस से है। एंड देखो यार, ये देख रहे हो भाई आप, ये भाई दरारे हैं, ठीक है। अगर मैं इनको अभी थोड़ी देर तक अगर हम फिक्स नहीं करते हैं तो ये डेफिनेटली मतलब ब्रेक हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि अभी 56 पे हो चुका है। और जैसे ही मैं अपने गेम को भाई अगर एक परसेंट स्टार्ट करता हूँ तो यहाँ पे जैसे ही मैकेनिक आएगा तो ये ना तुरंत ही फिक्स हो जाएगा। अगर एक बार मैकेनिक आ जाए तो मैं आप लोगों को दिखाऊं भाई। देखो यार भाई देखो तुरंत ही यहाँ पे जितने भी थे ना क्रैक्स वो सारे के सारे फिक्स हो गए। बस यही दिखाना था मुझे कि वो बंदा भाई ऐसी क्रैक्स को फिक, फिक्स कर देता है वहीं पे। अभी ना देखो यार यहाँ पे ना गर्मी बहुत ज़्यादा है, मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे थोड़े से पेड़ वेड़ लगा देते हैं ताकि जो पब्लिक घूम रही है ना तो इनको थोड़ी ना शांति रहेगी यहाँ पे। ओके, तो गेम को करके भाई दो मिनट के लिए पोज एंड भाई यहाँ पे कुछ अच्छे से पेड़ लगा देते हैं जो कि मतलब जो यहाँ पे घूम रहे हैं ना इनको भाई काफ़ी शांति से मिल जाए। ये क्या है भाई, अफ्रीकन नेचर वाला, I don't know ये क्या है, इसको देखते हैं भाई ये क्या है। क्या नेचर सीनरी है भाई एक तरीके की बस, और ज़्यादा कुछ खास है नहीं। ओके तो भाई मुझे ना यहाँ पे अच्छे वाले पेड़ चाहिए जिनकी छाया अच्छी हो। भाई ये तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा एंड हाँ इसकी छाया अच्छी है ना। हाँ यार ये अच्छा है काफ़ी, मतलब इसको लगा सकते हैं एक परसेंट, है ना। ठीक है, कुछ पेड़ को ना भाई मैं इस कॉर्नर पे भी लगा देता हूँ क्योंकि पब्लिक ना वहाँ पे भाई घूम रही है तो उनको ना भाई थोड़ी धूप कमी लगेगी। तो पब्लिक भाई यहाँ पे घूमने आई है तो उनको धूप भाई ना के बराबर ही लगनी चाहिए। और कोई ऐसा पेड़ भाई जिसकी छाया अच्छी हो, बट ये काफ़ी छोटा है। ओके तो भाई मेरे पास में ना कुछ बड़े वाले पेड़ भी थे ना, देखो ये भी अच्छा है काफ़ी, इसकी छाया भी काफ़ी अच्छी है भाई। अभी यहाँ पे पब्लिक थोड़ा सा मतलब बैठ के भाई शांति के साथ में यहाँ पे आराम से खाना पानी अपना कर पाएगी क्योंकि अभी यहाँ पे थोड़ी सी ना छाँव हो गई। ठीक है, अभी स्टार्ट कर देता है गेम को। ओके देखो अभी यहाँ पे थोड़ी सी छाँव हो गई तो आई थिंक सो पब्लिक ना भाई खुश रहेगी मेरे अकॉर्डिंग फिलहाल के टाइम पे यहाँ पे। तो ये जो मैंने यहाँ पे पेड़ वेड़ लगा दिए मुझे काफ़ी धांसू से लगे हैं। और कुछ अच्छे वाले पेड़ हैं क्या भाई जो मतलब थोड़े भाई शाइन मारे कि भाई हमारा ये ना चमक जाए भाई एरिया पूरा का पूरा। नहीं ये छोटे छोटे हैं। एक मेरे पास में ना बहुत ह्यूज वाला ह्यूज टाइप का पेड़ था भाई काफ़ी बड़ा, लेकिन वो फिलहाल ना चमक नहीं रहा। ये भी भाई नेचर सीनरी है। अच्छा चलो एक काम करता हूँ ना, अगर मेरे पास में ऐसी सीनरीज है तो इस जैसी जगह पे ये लगा जाएगा ना, ये लग सकता है ना भाई।
है ना। अगर ये लग जाएगा तो मतलब पब्लिक को ना थोड़ा सा अच्छा लगेगा हमारे यहाँ का एरिया और ज़्यादा। डन भाई, ये देखो कितना बड़ा है यार। ओके नहीं भाई ये यहाँ नहीं लग पाएगा, जस्ट बिकॉज ये काफ़ी ह्यूज है। एंड हाँ ऐसे लग जाएगा ना। यस, अरे यार ये अभी भी पत्थर बाहर रह गया। नहीं भाई इसको इससे ज़्यादा खुली जगह चाहिए, तो मुझे खुली जगह वैसे by chance luck by chance भाई तुरंत ही मिल गई। परफेक्ट भाई, ये अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखो यहाँ पे ना अभी मतलब पब्लिक ना यहाँ से आती जाती इसको देख के खुश हो सकती है थोड़ा। एंड एक मेरे पास ये है, इसको यहाँ पे लगा दूँ, है ना, थोड़ा सा मतलब भाई हमारी ना रेपुटेशन बढ़ जाएगी यहाँ की। और जितना अच्छा हमारा जू होगा, जितनी ज़्यादा पब्लिक यहाँ पे आएगी एंड जितनी ज़्यादा रेपुटेशन हमारी जू की होगी ना, उतना ज़्यादा भाई हम लोगों को यहाँ से पैसा कमाने का मौका मिल सकता है। मतलब ये जो क्रेडिट्स है ना, ये आराम से मिल जाएंगे। ओ भाई मेरे पास में छोटे-छोटे भी हैं फिलहाल। मतलब मैंने इसको ना काफ़ी सुंदर सा बनाने की कोशिश करी है। देखो थोड़े बहुत ये लगा दिए मैंने, है ना, झाड़ जगिंडे, तो भाई थोड़े से ना अच्छे लगेगा, क्योंकि अभी ना ये काफ़ी बोरिंग सा हो रहा था, तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैंने कुछ चीज़ें इसके अंदर ऐड करी है। एंड डेकोरेशंस के अंदर भाई और ज़्यादा कुछ है नहीं फिलहाल के टाइम पे, बट हाँ आज हम यहाँ पे बनाने वाले हैं भाई एक बड़ा ही बेहतरीन सा, क्या कहते हैं भाई इसको, बोलो बोलो बोलो, उसे कहते हैं भाई BENGAL TIGER का घर। तो हम आज भाई उसी को ही बनाएंगे जो कि काफ़ी धांसू होने वाला है। ओके तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं फटाफट से, करते हैं गेम को पॉज। ओके एंड भाई यहाँ पे घर, ये भाई आठ मीटर का होना चाहिए। आठ मीटर का मेरा अकॉर्डिंग तो भाई इनफ रहेगा, है ना। हाँ यार इतना इनफ है। ओके भाई फिलहाल यहाँ पे रोड का काम तो मेरा कंप्लीट हो गया। अभी जो इसके अंदर बचा है वो है भाई हैबिटेट का गेट लगाना। ओके एंड उसके बाद में एक्चुअल में हैबिटेट को तैयार करना। तो ये दोनों काम ना मुझे बहुत अच्छे से करने होंगे। एंड मैं सोच रहा हूँ ना इसको ग्लास से तैयार करूँ भाई, इसको भी वन साइडेड ग्लास से मतलब ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि भाई टफ ग्लास से, नॉट वन साइडेड से भाई, टफ ग्लास से, क्योंकि भाई वो tiger है, दूध पीते बच्चे नहीं हैं। एंड उनके लिए तीन, साढ़े तीन मीटर या चार मीटर का मेरे अकॉर्डिंग तो बहुत हो जाएगा हैबिटेट का ना। तो मैं सबसे पहले भाई यहाँ पे गेट लगाते हैं। एंड गेट भी भाई लकड़ी का नहीं लोहे का गेट लगेगा ना, ग्लास वाला हैबिटेट का। ग्लास वाला लगाऊं या फिर भाई हैबिटेट का एक नॉर्मल गेट तो नहीं है ना, बस नॉर्मल गेट नहीं लगाना क्योंकि भाई वो टाइगर्स हैं और उनको एक मिनट लगेगी पूरे के पूरे हैबिटेट की बजाने में। ओके तो भाई इसीलिए मेटल का गेट चाहिए मेरे को। यार ये तो काफ़ी तकड़ा है, ये एयरलॉक वाला है भाई, ये इसको मतलब ये इतनी जल्दी खुलेगा नहीं, ठीक है ना। और ये भी ट्रैक एयर ग्लासेस हैं भाई।
तो ये लगेंगे कैसे ना फिर। चलो ठीक है, जो भी है अभी देखते हैं। पहले ये वाला लगाते हैं ग्लास का हैबिटेट गेट एंड डन। भाई मेरे अकॉर्डिंग तो मैंने बीच से में लगा दिया ना इसको। ठीक है भाई, इसको मैं बदल बाद में दूंगा, फिलहाल तो इसको मैं फटाफट से लेके चलता हूँ ऐसे ही, ठीक है ना। बदलना बदलना भाई इनका बाद में होगा, बस ये टफ ग्लास पे है ना, अभी मुझे ये नहीं पता। वैसे तो ये टफ ग्लास ही आई थिंक सो भाई, क्योंकि इसके साथ में खुद से ही ये वाला ग्लास आया, मैं लेके नहीं आया इसको। ठीक है, थोड़ा सा इसको अभी तो नहीं, हाँ अब मोड़ देंगे। डन भाई, बिल्कुल परफेक्ट। एंड भाई ओके भाई, फिलहाल हैबिटेट का गेट मतलब पूरा का पूरा हैबिटेट बन गया। बट भाई मुझे ना टाइगर्स के लिए देखना पड़ता है कि मतलब जो हमारे टाइगर्स हैं ना, जो मैंने खरीद के ऑलरेडी रखे हुए हैं, जस्ट बिकॉज भाई इनका प्राइस कभी कभी डाउन होता है, एज लाइक here कि मतलब अभी देखो कितने ज़्यादा महंगे हैं ये, है ना। तो अभी मैंने इनको उठा के इसके अंदर रखा है, तो एक बार भाई इनका ना हम जूपीडिया में पढ़ लेते हैं कि इनका मतलब क्या क्या हिसाब होता है सब कुछ, है ना। तो ये सब पढ़ लेंगे तो हमें बहुत अच्छे से पता लग जाएगा। अरे यार भाई अभी इनका ना यहीं पे तो है ये, ये रहे। ठीक है, तो एक बार भाई इनका जूपीडिया में चले जाते हैं एंड देखते हैं भाई इनका हैबिटेट कितना होता है। 750, ठीक है, मैंने ज़्यादा ही अच्छा खासा दिया इनको भाई, 705 से भी ज़्यादा ही दिया होगा। ग्रेड थ्री का क्लाइंब प्रूफ होना चाहिए, बाउंड्री रिक्वायरमेंट होती है इनकी भाई। ओके एंड भाई हाइट कितनी ऊंची होनी चाहिए ना इनकी। अच्छा मिनिमम एडल्ट इतने एंड अच्छा भाई अगर बड़े वाले हों तो बढ़ानी पड़ती है ना, समझ गया भाई। मतलब मुझे ये कितना बड़ा कर दिया ना मैंने, मुझे अभी पता नहीं भाई इसका, खैर मुझे मेजरमेंट देखना पड़ेगा कितना बड़ा हो गया ये, है ना। बट तीन मीटर होनी चाहिए भाई बाउंड्री जो है इनकी तीन मीटर ऊंची होनी होनी चाहिए। तो एडिट करते हैं भाई बैरियर को, पकड़ा एंड भाई तीन मीटर है ना, तीन मीटर उसने बोला है, मैं फिर भी ना इसको चार मीटर से भी ज़्यादा ही कर देता हूँ, जस्ट बिकॉज भाई ये tiger है, पाँच मीटर आराम से मार सकते हैं छलांग, तो छः मीटर इनफ रहेगी, है ना। अभी मतलब इतनी ऊंची तो कर दी मैंने कि भाई इसमें से बे निकल के ना भाग पाए। ओके वैसे भाई इनफ रहेगी। ओके फिलहाल ये तीन मीटर ऊंचा होके ना काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब छः मीटर ऊंचा होके काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। बस भाई ये देख लो मैं सॉलिड ग्लास में है ना ये भाई, पता लगा हमारा कट जाए, क्योंकि भाई वो टाइगर्स हैं, दूध पीते बच्चे नहीं हैं। तो ये अभी नल में बना हुआ है भाई। ओके बट ट्रांसपेरेंट विंडो के साथ में मुझे भाई चाहिए unbreakable thick glass and done भाई। वैसे उसने ग्रेड थ्री का बोला था, ये भी चल जाता ना आराम से, है ना। बट मुझे भाई टफ ग्लास चाहिए, अनब्रेकेबल, ठीक है ना। इसका मतलब इसका काफ़ी नॉन ट्रांसपेरेंट है, मतलब ट्रांसपेरेंट है, नॉन क्लाइंबर और वाटर टाइट। ओके, मतलब भाई पानी से जल्दी से टूटेगा नहीं। ये भी वही है यार, इसका लो है ये वाला, इसका भी लो है। अच्छा ग्लास तो भाई दोनों के दोनों ही हैं ये, बस ये ग्रेड फोर में आ जाता है, वो थ्री में आ जाता है। चलो ठीक है, फिर एक काम करते हैं, ग्रेड थ्री का ही बना दिया मैंने, ये फिलहाल अच्छा लग रहा है। ज़रूरत पड़ी ना एक परसेंट तो भाई लग रहा है कि तुम्हें निकल के भाग सकते हुए, मुझे नहीं लगता, अब तो बिल्कुल नहीं लगता कि भाई वे निकल के भाग सकते हैं ऐसे एक परसेंट भी। तो फटाफट से भाई उनके लिए ज़ू के अंदर उनको छोड़ देते हैं पहले, बाकी चीज़ें हम बाद में बनाएंगे, है ना। नहीं भाई मेरे पास में ना उनको पहले छोड़ देने का इसी के अंदर प्लान है, क्योंकि उनको अगर हम एक परसेंट छोड़ देंगे ना तो फिर वे एकदम मस्त रहेंगे इसके अंदर। Send to the zoo here, ठीक है भाई यहाँ लेके आ जाओ हमारे नन्हे मुन्ने बच्चों को। भाई हमारे काफ़ी प्यारे से यहाँ पे आने वाले हैं, ठीक है, और ये काफ़ी प्यारे लगेंगे जब वो यहाँ आ जाएंगे। ओ रे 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 भाई ये तो बड़े गुस्से में है। इसका क्या नाम है भाई? इसका नाम है वेदिका, और वो फीमेल थी। ये भाई साहब मेल है विहान करके नाम से, ये मेल भाई साहब है हमारे। ओके तो भाई इनको काफ़ी खुला मैदान मिल गया। वैसे भाई एक्चुअल में मैंने इसको मैदान इतना बड़ा दे दिया कि इसमें रात दिन घूमो इनको दिक्कत नहीं पड़ेगी। हाँ हैबिटेट में कुछ कमियां हैं भाई, उनको मैं पूरी कर देता हूँ हियर. ओके बस पानी इतना ही आएगा मेरे अकॉर्डिंग। ये बेहतरीन पानी का एरिया मैंने इनको दे दिया, ठीक है। ओके ओके भाई देखो ये पानी में जा रही है तुरंत। अरे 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 क्या हुआ तुझे? अच्छा भाई भाग गई वो, पानी में नहीं जा रही अब, जा, उसको जाना ही नहीं भाई पानी में। ठीक है, क्या हुआ भाई, इस बंदे का स्टाफ एरिया खो गया क्या? अच्छा भाई ये कह रहे हैं अब फिर भाई इनका वही हो गया। अब मैं इसको पंद्रह और तेरह कर देता हूँ, तो I think so ये अभी अंडर बजट में से भाई दोबारा से हट जाएगा ना खुद से ही। ठीक है भाई मैं इनको एक केव भी देते हैं ताकि ये बंदे अपनी केव के अंदर मस्त बैठे, मस्त मजा ले भाई मौसम का, है ना। इनकी चढ़ती जवानी इनके ऊपर रहेगी, हमारा कुछ नहीं जाएगा। एंड भाई थोड़ी सी तिरछी कर दो ना इसको, हल्की सी ऐसे, ये ऐसे भाई। और ये केव पानी के भाई यार एक सेकंड, अगर मैं इसको वहां कर दूं तो मुझे भाई पीछे का ग्लास ना हल्का सा ऊंचा करना पड़ेगा, क्योंकि भाई इनका भरोसा नहीं है उसके ऊपर चढ़े और निकल के भाग जाए, ऐसा हो सकता है भाई। तो मुझे ना थोड़ी दूर तक का area as like here and इतना एरिया भाई स्पेशल ऊंचा करना पड़ेगा। हाँ भाई ये निकल के ना भाग जाए, क्योंकि यार पता है ये एक परसेंट हो सकता है कि भाई इस पे चढ़े और छलांग मारे और भाई उसके ऊपर को निकल जाए, तो उससे अच्छा है कि भाई थोड़ा ऊंचा ही कर दो ताकि ये कहीं निकल के भाग ना पाए एक परसेंट भी। ओके तो फिलहाल भाई ये काफ़ी अच्छा सा मैंने इनका दे दिया। अब इनको और भी चीज़ों की ज़रूरत होगी, पेड़ वेड़ भी भाई दिए जाएंगे इनको डेफिनेटली। अब भाई इनके बारे में ना थोड़ा सा और जान लेते हैं। इनरिचमेंट तो भाई इनका है नहीं कुछ भी, ये मैंने दे दिया भाई इनको। खाने का कवरेज तो भाई इनकी ना के बराबर है, इनको भाई इस पेड़ से दिक्कत है थोड़ी सी, और इन जगड़ झाड़ियों से भी इसको दिक्कत है। तो मतलब इनका कहना है कि not from the same continent as the animal. Okay ठीक है, तो भाई इनको इंडियन ही चाहिए सब कुछ। ठीक है, तो मैं इनको ना भाई डिलीट कर देता हूँ इस वाले पेड़ को, है ना। एंड और क्या था भाई, भाई अपना ही कॉन्टिनेंट का मांगते हैं ये भी, इनका भी अच्छा है भाई। देखो यार मुझे अभी इसका पेड़ों का तो खैर ऐसा कुछ सिस्टम मिला नहीं, और ये वाले पेड़ भाई इनके लिए सुटेबल नहीं है। बाकी ठीक है, बाकी मतलब चल जाएंगे, ऐसी कोई लोड वाली बात नहीं है। उठ गए भाई ये, इनको भाई थोड़ा खाने पीने का जुगाड़ कर दूं मैं इनका, क्योंकि भाई यहाँ पे खाने का जुगाड़ ही नहीं है खाली, है ना। भाई BENGAL TIGER के लिए देखो कितना कुछ आ गया ना, और इनके लिए तो एक क्लाइंबिंग वाला ऑप्शन बन भी सकता है भाई एक परसेंट को ना, है ना। लार्ज एनिमल क्लाइंबिंग देखो यार ये रही। अरे तो नीचे कहाँ चली गई, बावली है क्या? ओके इसको ना ये बीच में सही रहेगी क्या, या फिर वैसे बीच में ठीक है भाई, यहीं पे लगा देता हूँ इसको। अगर अपने वाले चीतों को चढ़ के खेलना होगा तो यहीं खेल लेंगे, इसी के आसपास में ही, ठीक है। बाकी एक काम करता हूँ यहाँ पे भाई बहुत सारी चीज़ें यार। ओके भाई देखो यार फिलहाल मैंने यहाँ पे देखो कितना सुंदर सा एक फाउंटेन बनाया भाई जस्ट इन लायंस के सामने, क्योंकि मैं ना इसी साइड पे भाई आगे चल के एक tiger का हैबिटेट खोल दूंगा फिर। ओके भाई ये कह रहे हैं लो वेलफेयर, मतलब वेलफेयर की कमी इश्यूज आ रहे हैं भाई, जस्ट बिकॉज के इन लोगों को भाई ग्रुप्स में रहना नहीं पसंद, इसी वजह से। एंड भाई सोशल ग्रुपिंग हो गई है माँ की आँख इनकी, ठीक है। तो पॉपुलेशन को कंट्रोल कर देते हैं। एंड भाई यहाँ पे छोड़ देते हैं तीन, ठीक है। स्टोर इन द ये, बट अपन की प्रायोरिटी है भाई ये वाले, ठीक है। तो बेचो तो भाई इन्हीं पे बेचो और किसी पे मत बेचना, ठीक है ना। एंड फीमेल्स को भी भाई मैं कम से कम तीन चार तो कर ही देता हूँ, तीन ही फीमेल्स कर देता हूँ। आई थिंक इनका सुधर जाएगा भाई। और एज नहीं भाई, इनके कन्वर्जनल क्रेडिट्स जो हैं वो मैटर करेंगे यहाँ पे मेरे लिए। तो फिलहाल ठीक है भाई, अभी इनकी ना सोशल लिंक जो है वो ठीक हो गई होगी। एग्जिबिट भाई इनका बुढ़ा हो गया हद से ज़्यादा, अच्छा गंदा हो गया भाई, इसी वजह से ये ऐसी दिक्कतें कर रहे हैं क्या? कीपर रिक्वेस्टेड, हाँ भाई गंदा हो गया ज़्यादा ही। हम्म, ये वाला परफेक्ट चल रहा है भाई एग्जिबिट।
हाँ यार इनका एग्जिबिट अच्छा तो चल रहा है, फिर क्या दिक्कत है भाई इनको? अच्छा क्लीनिनेस की दिक्कत थी भाई इनको। ओके ठीक है भाई, बंदे ने साफ कर दिया, बाकी सारे के सारे हिस्से साफ हैं। एक में और है। अच्छा भाई टाइगर्स के ऊपर हमारी रिसर्च जो है वो एक कंप्लीट हुई है अभी अभी तो। और तो मैंने कोई tiger भाई मतलब tiger कह रहा हूँ, और कोई जानवर तो मैंने अभी तक खरीदा नहीं है ऐसा। अभी मैं देखता हूँ नेक्स्ट एपिसोड में भाई यहाँ पे जिराफ एंड इन सब में से। अबे इनको क्या हो गया भाई? ओ भाई ये भूखे हैं क्या? एक मिनट भाई, ये भी मेल है। अबे खा लो यार, रो क्यों रहे तुम, ऐसे क्यों चिल्ला रहे हो यार पागलों की तरह? अरे यार मैंने इनका फूड बाउल एक ही दिया, पानी के तो इतने सारे बाउल दे दिए। ओए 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 भाई क्यों लड़ रहे हो, क्यों लड़ रहे हो तुम? भाई ये भी मेल, ये भी मेल, भाई दोनों की ईगो पे बात आ गई। ये दस साल, ओ ये सत्ताईस साल का है भाई, तू बुड्ढा है, तू निकल, तू तो एक्चुअल में निकल, ठीक है चल गायब हो जा। तो ठीक है गाइस भाई आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।